हाय फ्रेंड्स, Sumer Academy पर आपका स्वागत है साथियों। साथियों हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं न्यूट्रिशन एंड डाइजेशन चैप्टर से। हम लोगों ने अभी तक 66 क्वेश्चन नंबर तक देख लिया है। दो वीडियो इसके अपलोड किए जा चुके हैं। पहले क्वेश्चन, पहले सेट में 51 क्वेश्चन हुए हैं, फिर सेकंड में मीन्स 16 या 17 क्वेश्चन हुए 66 तक, फिर थर्ड ये वीडियो होने जा रहा है क्वेश्चन आंसर का, ठीक है, Practice set का। तो आइए साथियों हम लोग बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि हम मोर देन 150 क्वेश्चन करेंगे, तो आज हम लोग कर लेंगे लगभग 114-15 क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे। उसके बाद फिर जो बचेगा फिर हम लोग उसको नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। चलिए, क्या है लघु, लघु पोषक पदार्थ है, बताएं लघु पोषक पदार्थ इसमें क्या है। मैंने बताया था साथियों लेक्चर में कि दो तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक पदार्थ होते हैं, एक मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। मैक्रो को दीर्घ पोषक और माइक्रो को लघु पोषक बोलते हैं। और मैक्रो में मैंने चार तरह का बताया था, क्या क्या जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उसमें चार तरह का न्यूट्रिएंट्स बताया था, क्या क्या उसमें बताया था। पहला कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, दूसरा जो था वो क्या था, लिपिड्स, चार नहीं तीन, ठीक है, लिपिड्स, और तीसरा जो है वो क्या है, प्रोटीन्स, ठीक है, तीसरा प्रोटीन्स है। तो जो माइक्रो होते हैं, सॉरी जो मैक्रो हैं यानी जो बड़े, दीर्घ मतलब बड़ा, तो कार्बोहाइड्रेट, लिपिड्स एंड प्रोटीन्स, ये तीन हो गए, ठीक है। और जो माइक्रो है जिसमें कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में माइक्रो में तीन, चार है आपके, क्या है, मिनरल्स हो गया, मिनरल्स, और क्या है, विटामिन्स, विटामिन्स, और क्या है, न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड। तो ये हो गए तीन, ठीक है, तीन उधर, तीन मैक्रो में, तीन माइक्रो में, ठीक है, बात समझ में आ गई। और आपको एक चीज़ इसमें खास तौर से ध्यान रखना है कि जो आपको जो वाटर है उसको किसी भी न्यूट्रिएंट्स में नहीं रखा जाता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। सात मैंने टोटल बताए थे आपको माइक्रो और माइक्रो मिला करके, तो मैक्रो में तीन हो गए, माइक्रो में तीन हो गए, वाटर जो होता है ये न्यूट्रिएंट्स में नहीं आता है, ठीक है। ये क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं क्या, यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं इसको, वाटर को बोलते हैं, वाटर को ये यूनिवर्सल सॉल्वेंट है, ठीक है ना, सॉल्वेंट मतलब ये बहुत सी दुनिया में, मतलब विश्व का सबसे बड़ा सॉल्वेंट यही है। सॉल्वेंट मतलब समझते हैं ना, जो चीज़ों को, सॉल्यूट को अपने अंदर घोलता है, ठीक है। अच्छा दूसरी चीज़, अब मैंने इसमें और भी बताया था कि एक एनर्जी प्रोड्यूसर होता है और एक बिल्डिंग सबस्टेंसेस होती हैं, मेटाबॉलिक रेगुलेटर्स होते हैं, हेरिडिटरी सबस्टेंसेस होती हैं, ये सब याद है आपको, लेक्चर तो देखे नहीं। एनर्जी प्रोड्यूसर्स में जो एनर्जी प्रोड्यूसर्स होती हैं, जो हमारी न्यूट्रिएंट्स हैं, एनर्जी प्रोड्यूसर्स जो हैं उसमें दो हैं केवल, कार्बोहाइड्रेट्स, एंड क्या, लिपिड्स, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड्स, कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड्स जो है ये दोनों क्या है, ये एनर्जी प्रोड्यूसर है, ठीक है, बात समझ आ रही है। और बिल्डिंग सबस्टेंसेस में क्या है, मुख्यतः प्रोटीन होती है। और जैविक क्रियाओं को जो नियमित करती है, मेटाबॉलिक रेगुलेटर्स कौन होती हैं, ये होती हैं विटामिन, वाटर एंड मिनरल्स। और हेरिडिटरी सबस्टेंस में क्या होती है, न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। इतना डिटेल स्टडी हम लोग किए थे। चलिए, तो लघु पोषक पदार्थ क्या है, पोषक पोषण में दीर्घ पोषक पदार्थों का कम महत्वपूर्ण होते हैं, पोषण में दीर्घ पोषक पदार्थ जितने ही महत्वपूर्ण होते हैं, पोषण में दीर्घ पोषक पदार्थों से अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। संवर्धन माध्यम में इनकी कमी का कोई हानिकारक प्रभाव पौधों पर नहीं पड़ता। चलिए अब देख लीजिए, पौधों पर दिया, पौधों पर देख लीजिए, ह्यूमन बींग्स या एनिमल बींग्स में भी आप कंसीडर कर सकते हैं, इसको कोई इशू नहीं है। सिक्सटी सेवन का आंसर बताएँ। तो अब बताइए, पोषण में दीर्घ पोषक पदार्थों जितने ही महत्वपूर्ण हैं, दीर्घ, यहाँ लघु पोषक की बात चल रही है, लघु पोषक में क्या है, हमने बताया कि मिनरल्स है, विटामिन है, न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है। तो अब ये, अब माइक्रो में क्या है, माइक्रो यानी दीर्घ में कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड्स एंड प्रोटीन्स, तो ये लघु बोल रहा है यानी माइक्रो बोल रहा है, तो माइक्रो में क्या है, मिनरल्स है, विटामिन और न्यूक्लिक है। तो विटामिन और न्यूक्लिक एसिड, मिनरल्स हमको कभी कभी लग सकता है कि मिनरल्स बहुत जरूरत है, लेकिन ये वो भी बहुत जरूरत है हमारी बॉडी के लिए। और विटामिन तो कितना जरूरी है आपको पता ही है, विटामिन ना मिले तो कितनी ढेर सारे रोग हो जाते हैं, पता है ना, दो तरह के विटामिन है, water soluble and fat soluble. तो क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर सेकेंड हो जाएगा कि ये दीर्घ पोषक पदार्थों जितने ही महत्वपूर्ण है, ऐसा नहीं कि बस केवल कार्बोहाइड्रेट, लिपिड्स और प्रोटीन हमारी बॉडी को चाहिए, यह भी उतने ही इंपॉर्टेंट है जितने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जरूरी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्सटी एट क्या है, किसी किस विटामिन की कमी से वेरी वेरी का रोग होता है, ये तो हर किसी को पता है। तो साथियों बताएं, vitamin B two, vitamin B one, vitamin B six, vitamin A, vitamin C, vitamin B five, vitamin B twelve. अब बताइए कि हर विटामिन का आप बताएंगे, यहाँ पे आप बताएं कि हर विटामिन से vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six से कौन कौन से रोग होते हैं। चलिए बताइए, तो बताइए बेरी बेरी रोग पूछ रहा है, तो पहले हम लोग शुरू करते हैं कहाँ से, विटामिन बी वन से शुरू कर लेते हैं, ऑप्शन नंबर सेकंड दिया हुआ है। विटामिन बी वन से कौन सा रोग होता है बताइए, पता है? तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन सेकेंड ही हो जाएगा, विटामिन बी से हो जाता है बेरी बेरी, ठीक है। विटामिन बी टू से कौन सा रोग होता है, जिसे क्या बोलते हैं, किलोसिस या होठ का फटना, ठीक है ना, ग्लाइटोसाइटिस भी कहते हैं, गाल जीभ में सूजन, किलोसिस रोग होता है किससे, विटामिन बी टू से, होंठ का फटना, ठीक है। विटामिन बी सिक्स से क्या होता है, विटामिन बी सिक्स से कौन सा रोग होता है बताइए, इससे होता है एनीमिया, डर्मेटाइटिस जिसे बोलते हैं, पेशियों में ऐंठन हो जाती है, ठीक है, विटामिन बी सिक्स की वजह से। ए से क्या होता है, रतौंधी, आपको पता है, एस्कॉर्बिक एसिड। सी से स्कर्वी रोग, ठीक है। और विटामिन बी फाइव से क्या होता है, पैंटोथेनिक एसिड इसे बोलते हैं। विटामिन बी फाइव से क्या होता है, जीभ और त्वचा पर क्या होता है, पपड़ी से बन जाती है, पेलाग्रा जिसे बोलते हैं, और बाल सफ़ेद हो जाते हैं, बाल सफ़ेद विटामिन। और विटामिन बी ट्वेल्व क्या बोलते हैं इसको, साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन इससे क्या होता है, परनियस, पर्निसस एनीमिया, जिसे एनीमिया बोल सकते हैं आप, और तंत्रिका तंत्र की गड़बड़ियाँ भी हो जाती हैं, नर्वस सिस्टम भी हमारा थोड़ा डैमेज हो जाता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, साइनोकोबालामिन। अभी सब कहाँ कहाँ से मिलता है, कच्चा यकृत मांस है ना, ठीक है, तो इन सब चीज़ों से मिलता है। अब आप इसको आप लेक्चर जाकर के देखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 69, पित्त की कौन सी क्रिया वसाओं के पाचन में सहायता करती है? यानी बोला बाइल की कौन सी क्रिया जो होती है वो फैट के पाचन में हेल्प करती है। वसाओं का माध्यम को क्षारी बनाना, वसा पाचक एंजाइमों के स्रावण को प्रेरित करना, वसाओं को वसी अम्लों और ग्लिसरॉल में तोड़ना और वसा पाचक एंजाइमों को सक्रिय बनाना। चलिए बताइए, तो 69 का आंसर बताएं। खूब साथियों, कई बार क्वेश्चन इसी Practice set में कई बार इसको रिपीट होते जा रहा है, थोड़ा थोड़ा फॉर्मेट चेंज करके देखिए इतना कितना सही दिया है कि क्वेश्चंस का कैसे फॉर्मेट होता है। एक ही क्वेश्चन को फैट पे ही हम लोग साथियों हम लोगों को लग रहा है कि हम लोग बाइल पे कम से कम तीन चार क्वेश्चन कर लिए अभी तक, ये सेवेंटी क्वेश्चन जाते जाते कम से कम नहीं तीन चार तो दो तो तीन क्वेश्चन तो करे ही हैं कम से कम। तो बताइए, आप बताइए, माध्यम को क्षारीय बनाना से कोई मतलब है क्या? माध्यम को क्षारीय बनाने से कोई मतलब है? माध्यम को क्षारीय बनाना ये तुम्हारे छोटे आंत में जाते ही तुरंत बन जाता है, ठीक है, ड्यूोडेनम से जैसे एंटर करता है। वसा पाचक एंजाइमों के स्रावण को प्रेरित करना, वसा पाचक एंजाइम का जो है फैट सॉल्युबल एंजाइम को स्रावण स्रावित करने के लिए कौन प्रेरित करता है? वसा पाचक एंजाइम कौन से होती है? लाइपेज एंजाइम होती है। और इसको कौन से कंट्रोल करता है? ये होती है हमारी गैस्ट्रिन हार्मोन्स के द्वारा, ठीक है, गैस्ट्रिन हार्मोन्स। और गैस्ट्रिन हार्मोन्स कहाँ निकलती है? हमारी जो स्टमक होती है उसकी म्यूकोसा, म्यूकोसल लेयर से, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, ये नर्वस रिफ्लेक्शन से भी कंट्रोल होता है हमारे गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, ठीक है, क्योंकि लाइपेज जो होती है फैट को पचाती है, ठीक है, वसा को पचाती है। अब देखिए क्या, वसाओं को अम्लीय अम्लों में ग्लिसरॉल में तोड़ना। अब ये तो कौन से एंजाइम है, ये तो लाइपेज एंजाइम सीधे करती है काम, इसमें तो बाइल का कोई रोल है नहीं। वसाओं को जो लिपिड्स होती है या फैट जो सॉरी जो फैट फैट है, फैट को फैटी एसिड और या ग्लिसरॉल में, फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल में कौन तोड़ता है? लाइपेज एंजाइम तोड़ता है, तो ये भी काम नहीं रहा। वसा पाचक एंजाइमों को सक्रिय बनाना, वही काम हो गया। कौन से? गैस्ट्रिन हार्मोन है तो सक्रिय बनाएगा, तो इसका ऑप्शन बन जाता है क्या ऑप्शन? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वसाओं का इमल्सीकरण ही तो क्या कहलाता है? वसाओं का इमल्सीकरण ही तो कहलाता है क्या आपका बाइल का काम है। जो लीवर, बाइल निकलता कहाँ से? लीवर से साथियों। ये भी क्वेश्चन, जो बाइल आपका सिक्रेट कहाँ से होता है? लीवर से, ठीक है। और कहाँ सिक्रेट क्या आता है? ड्यूोडेनम में, ड्यूोडेनम मतलब ग्रहणी हिंदी में बोलते हैं, ठीक है, ग्रहणी। तो ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट हो गया। चलिए, इमल्सिफाइड फैट का करता है, काइलोमाइक्रोन्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सॉरी क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, आमाशय की दीवार का पेशी संकुचन कहलाता है। पेशी संकुचन, आमाशय की दीवार का जो पेशी संकुचन है वो क्या कहलाता है बताइए।
थोड़ा मैं इसको सेट कर दूं ताकि आपको, हाँ चलिए बताइए, आमाशय की जो हमारी जो स्टमक की जो वॉल है उसका जो पेशी संकुचन, जो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन होता है उसको क्या बोलते हैं? उसे पाचन बोलते हैं, पेरिस्टालसिस बोलते हैं, संवहन बोलते हैं, अधिश्लेषण बोलते हैं। बताएं सेवेंटी का answer, question number seventy, seventy का आंसर बताएं। तो आपको पता है कि पाचन तो उसे बोलते ही हैं, पाचन तो एंजाइमेटिक प्रोसेस है, ठीक है। संवहन क्या होता है कि कंडक्शन होता है, ब्लड सर्कुलेशन के वो का परिसंचरण का ये पोर्शन है, है ना। संवहन मतलब क्या होता है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना या जाना ही क्या कहलाता है, संवहन कहलाता है। अधिश्लेषण, अधिश्लेषण क्या होता है, ये अवशोषण और अपचोषण से संबंधित चीज़ें हैं। तो क्या होता है, पेरिस्टालसिस मूवमेंट, जो हमारी आमाशय की जो भोजन को पचाने के लिए जो भोजन का फिजिकल डाइजेशन जिसको बोलते हैं, यानी भोजन को छोटे छोटे पार्टों में तोड़ना, जिसे काइम बोलते हैं पचने के बाद अधपचा भोजन, तो किसके थ्रू होता है, वो पेरिस्टालसिस होता है, ठीक है, जिसे कहते हैं क्रमाकुंचन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 71, कार्बोहाइड्रेट्स की काफ़ी सप्लाई के लिए क्या खाना चाहिए? कार्बोहाइड्रेट्स की सप्लाई, काफ़ी सप्लाई मतलब कार्बोहाइड्रेट आपको जिसमें न्यूट्रिएंट में अच्छे से मिल पाए, तो उसमें उसके लिए क्या खाना चाहिए? चावल खाना चाहिए, गाजर खाना चाहिए, चना खाना चाहिए, मांस खाना चाहिए। बताइए कार्बोहाइड्रेट्स की सप्लाई के लिए हर किसी को पता होगा। 71 का आंसर बताइए। तो गाजर में, गाजर किसके लिए, किसके लिए? विटामिन ए के लिए सप्लाई मीन्स खाया जाता है। चना किसके लिए? प्रोटीन के लिए, ठीक है। मांस किसके लिए? प्रोटीन के लिए, खास तौर से। ये तीनों चीज़ें हो गई, ठीक है। बचा आपका क्या, चावल। चावल किसके लिए खाया जाता है? कार-, चावल में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। और जो बोलते हैं चावल को बहुत ज़्यादा रगड़ के धुल देने से ऊपर का जो उसका वाइट लेयर होता है, जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो सब निकल जाती हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा उसको नहीं धुलना चाहिए। कुछ लोग तो गर्म पानी से भी धुल देते हैं, ऐसे भी महानुभाव लोग हैं। Next question 72, vitamin B one यानी थायमीन की कमी से होने वाला रोग। साथियों इसमें हम देर नहीं लगाएंगे। विटामिन बी, पेलाग्रा रोग किसकी कमी से होता है बताइए? पेलाग्रा ये तो होता है विटामिन बी फाइव, ठीक है, जैसे, अ, वो pantothenic acid, scurvy, vitamin C, cheilosis किसकी वजह से? किलोसिस मैंने बताया ना, किलोसिस रोग विटामिन बी टू, ठीक है। तो आपका बच जाता है क्या, आपका बच जाता है ऑप्शन नंबर सेकंड, ये होता है विटामिन किससे, विटामिन बी वन, ठीक है, बेरी बेरी रोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग 73। चलिए बताइए, विटामिन बी वन थायमीन का उत्कृष्ट स्रोत, विटामिन बी वन का उत्कृष्ट स्रोत यानी कि सबसे अच्छा स्रोत क्या है? कॉड मछली का तेल, दही, कॉड मछली का तेल है, दही है, अंडा है, पूरे गेहूं के आटे की रोटी, यानी गेहूं के आटे की रोटी। बताएं 73 का ऑप्शन, 73 बताइए क्या हो जाएगा?
अब क्या पूछ रहा है? विटामिन बी वन। मैंने लेक्चर जब करवाया था तो उसमें विटामिन बी वन का मैंने स्रोत बताया था किससे किससे, ईस्ट, मांस, दूध, यकृत, अनाज के छिलके, हरी सब्जियां, है ना, ठीक है। तो ये होता है विटामिन बी वन के स्रोत होते हैं। तो बताइए क्या हो जाएगा। अब कॉड मछली का तेल, तो इसमें तो मछली का तेल तो ये तो विटामिन डी के लिए फेमस है, कॉड मछली का तेल। दही से तो क्या होता है, उसमें प्रोटीन वगैरह मिल जाएगा, ठीक है। अंडा में क्या है, अंडे में भी प्रोटीन, ठीक है, ठीक है। अंडे में, अंडे में तो इसमें कहीं आया नहीं, तो आपको बचाता है क्या, गेहूं अनाज है ना, अनाज, अनाज के छिलके या अनाज, तो इसका लास्ट, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर अनाज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, इन्वर्टेज क्या है होता है, इन्वर्टेज क्या होता है बताइए। पता है साथियों, मैंने करवाया इसको लेक्चर में, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा साथियों जो लेक्चर से छूट जाए, क्योंकि लेक्चर ही हम लोग कम से कम पच्चीस से तीस पेज का था और उसको हम लोग पांच लेक्चर में हम लोग कवर किए हैं। विटामिन है, एंजाइम है, पोषक पदार्थ है, नेत्र है, बताएं। और इन्वर्टेज एंजाइम कौन सी होती है, ये किसकी, इसका एक और नाम भी होता है इन्वर्टेज का, मैंने बताया था जब हम लेक्चर करवा रहे थे तो उसमें मैंने करवाया था खूब बढ़िया से कि इसको इन्वर्टेज भी बोलते हैं। और उसमें बताइए, मैंने बताया था, आपको किसी को याद आ रहा है, मैं हिंट्स दे रहा हूँ। लैक्टोज को डाइजेस्ट करता है गैलेक्टोज और ग्लूकोज में, कौन सी एंजाइम, लैक्टेज नामक एक एंजाइम है, लैक्टेज, जो किसको कन्वर्ट करती है, लैक्टोज को, किसमें, किसमें कन्वर्ट करती है, ग्लूकोज प्लस किसमें, गैलेक्टोज, ठीक है, ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में कन्वर्ट करती है कौन, लैक्टेज नामक एंजाइम, ठीक है। तो ये लैक्टेज कहाँ पाई जाती है, मिल्क में पाई जाती है, ठीक है, लैक्टेज नामक एंजाइम। और इसी लैक्टेज का ही, लैक्टेज का ही क्या नाम है, लैक्टेज को ही हम किससे, इन्वर्टेज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, लैक्टेज को ही हम इन्वर्टेज के नाम से जानते हैं। बात समझ आ गई। चलिए, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, इन्वर्टेज क्या है, इन्वर्टेज क्या है, एक तरह का क्या है, एक तरह का एंजाइम है। बात समझ में आ गई, option number second. Next question, amino अम्लों का अवशोषण कहाँ होता है, अमीनो अम्लों का अवशोषण कहाँ होता है बताइए। ऑप्शन क्या है, विलाई की रक्त कोशिकाओं में, रक्त कोशिकाओं एवं लैक्टियल्स में, विलाई की लैक्टियल्स में, मलाशय में। तो question number option number four तो सीधे कट गया, मलाशय में तो बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। सेवेंटी फाइव का आंसर बताइए। रक्त कोशिकाओं एवं लैक्टियल्स में, तो रक्त कोशिकाओं में तो अवशोषण होता ही नहीं है, ठीक है, ये भी सीधे कट गया। बात समझ आ रही है। और क्या, विलाई की लैक्टियल्स में, तो विलाई के लैक्टियल्स में अमीनो अम्लों का अवशोषण नहीं होता है, बल्कि विलाई के रक्त कोशिकाओं में होता है। सॉरी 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 सॉरी, हाँ सही है बिल्कुल, विलाई की, सॉरी साथियों, ऑप्शन नंबर एक, विलाई की रक्त कोशिकाओं में होता है अमीनो अम्लों का अवशोषण, ठीक है। Next question, question number ascorbic अम्ल होता है, बताइए। विटामिन ए होता है, विटामिन ई होता है, विटामिन डी होता है, विटामिन सी होता है। आप नाम बताइए सबका, केमिकल नेम पूछ दिया है ना, केमिकल नेम देखे सीधे दे दिया है। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है? रेटिनॉल बोलते हैं इसे, रेटिनॉल। विटामिन ई को क्या, क्या बोलते हैं? विटामिन ई का केमिकल नेम बताएं कोई भी, किसी को पता है विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है? इसको बोलते हैं क्या? टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल, ठीक है। ये विटामिन ई का टोकोफेरॉल नाम हो गया। और क्या है नेक्स्ट विटामिन क्या है? विटामिन डी। विटामिन डी का क्या नाम है बताइए? विटामिन डी का नाम है कैल्सीफेरॉल, कैल्सी, ये सी आई है, कैल्सीफेरॉल, ठीक है, टोकोफेरॉल, रेटिनॉल। तो बच जाता है क्या? Vitamin C. विटामिन सी का क्या नाम है? Ascorbic acid. Question number seventy seven, जिगर स्रावण करता है। जिगर मतलब लीवर, जिगर इन द सेंस लीवर को जिगर बोलते हैं ना, यकृत बोलते हैं। किसका स्रावण करता है लीवर? एच सी एल का, किसी एंजाइम का नहीं, किसी पाचक रस का नहीं, सीधे रक्त में, ठीक है। बताएं सेवेंटी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? सेवेंटी सेवन, किसका स्रावण करता है, किसका नहीं करता है? तो एंजाइम साथियों लीवर आपको पता होना चाहिए कि लीवर के लिए मैंने जब फ्लो डायग्राम बनाया था एंजाइमों का, तो उसमें लिखा है कि नो डाइजेस्टिव एंजाइम, लीवर किसी भी एंजाइम का स्रावण नहीं करता है, लेकिन यह लीवर जो सिक्रीट करता है बाइल, वह फैट के डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। एच सी एल माध्यम किसका होता है? हमारी आमाशय का माध्यम जो होता है अम्लीय होता है और एच सी एल वहाँ सिक्रीट होता है, किसी पाचक रस का नहीं, सीधे रक्त में इसका अवशोषण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, कौन सी ग्रंथि ट्रिप्सिन का स्रावण करती है? ट्रिप्सिन बताइए, क्या अग्न्याशय करती है, क्या जिगर करती है, क्या लार ग्रंथियां करती हैं, क्या जठर ग्रंथियां करती हैं? ट्रिप्सिन का स्रावण कौन सी ग्रंथि करती है? ट्रिप्सिन मैंने बताया था, बताइए बताइए किसी को पता है? जिगर नो एंजाइम हो गया, मैंने बताया नो एंजाइम हो गया, ठीक है। लार ग्रंथियां सलाइवा जिसे बोलती हैं, सलाइवा में क्या निकलता है बताइए, क्या निकलता है सलाइवा में हमारी? एमाइलेज नामक एंजाइम, एमाइलेज सलाइवा से। जठर ग्रंथियां जिसे बोलते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक ग्लैंड से कौन सी ग्लैंड, कौन सी एंजाइम निकलती है जठर ग्रंथियों से? तीन तरह की निकलती है, एक तो पेप्सिन, ठीक है, दूसरा कौन सा एंजाइम? रेनिन, रेनिन किसका डाइजेशन करती है? रेनिन डाइजेशन करती है कैसिनोजन प्रोटीन का, जो मिल्क में मिलती है उसको किसमें, पैराकेसिन में या केसिन में। और पेप्सिन क्या करती है? प्रोटीन्स को पेप्टाइड्स में या पेप्ट, पेप्टोन्स या पेप्टाइड बॉन्ड्स में तोड़ती है। कौन? पेप्टिन, पेप्सिन। और तीसरा निकलता है लाइपेज, किससे? जठर ग्रंथियों से लाइपेज। और लाइपेज क्या करता है? फैट को क्या करता है? फैटी एसिड में और ग्लिसरॉल में तोड़ता है, ठीक है। तो देखिए तीन क्वेश्चन, तीन ऑप्शंस बिल्कुल आपके, तीन क्या इतने कितने क्वेश्चन तैयार हो गए, तीन तो यहीं से, लाइपेज फैटी एसिड को, फैट को फैटी एसिड में, पेप्स, प्रोटीन, पेप्सिन प्रोटीन को पेप्टोन्स एंड पेप्टाइड्स में, रेनिन किसको करता है? आ, जो है आपको आ, जो मिल्क में पाई जाती है प्रोटीन कौन सी, कैसिनोजन प्रोटीन, उसको किसमें, पैराकेसिन एंड केसिन में। तो साथियों कि आप ये मत सोचिए कि बहुत ज़्यादा टाइम सर ले रहे हैं एक क्वेश्चन पे, एक क्वेश्चन से कितने ज़्यादा क्वेश्चन आपके तैयार हो रहे हैं ये तो देखिए। मैं डेढ़ सौ क्वेश्चन अपलोड करूँगा, कम से कम मोर देन फाइव हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ से तैयार होंगे आपको। बात समझ में आ रही है? तो ये किसी को ना लगे कि बहुत ज़्यादा टाइम ले रहे हैं सर आप क्वेश्चन करवाने में। मुझे क्या करना था, मुझे मैं चाहता तो बस मुश्किल से बीस मिनट में काम करके ख़त्म, फटाफट इसका क्वेश्चन का ये आंसर, ये आंसर, ये आंसर, लेकिन जो जो छूट जाता बाकी, तो इसलिए आप जो है ये बहुत बेस्ट मेथड होता है क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, टैकल करने का, प्रैक्टिस करने के लिए। तो चलिए, हाँ हम लोग क्या पढ़ते हैं, ट्रिप्सिन मैं बताता हूँ। अब ट्रिप्सिन मैं बता देता हूँ, अभी तो मैंने ये बताया, ट्रिप्सिन जो होती है पैंक्रियाटिक जूस यानी अग्न्याशय, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब यहाँ से ट्रिप्सिन, अग्न्याशय से पांच तरह के एंजाइम निकलती है साथियों। पहला तो क्या, ट्रिप्सिन, ठीक है, ट्रिप्सिन निकलती है। दूसरा क्या निकलती है, काइमोट्रिप्सिन जिसे बोलते हैं, काइमोट्रिप्सिन। तीसरा क्या निकलता है, कार्बोक्सी पेप्टिडेज, कार्बोक्सी पेप्टिडेज। मैं कहिए तो सब ये भी बता दूं कि कौन किसको पचाता है। पॉलीपेप्टाइड्स को पेप्टोन्स में तोड़ता है, अमीनो पेप्टोन्स को तोड़ के अमीनो एसिड में कन्वर्ट करता है, कौन, कार्बोक्सी पेप्टिडेज, ठीक है। और जो दो और निकलते हैं कौन कौन से, आपके एमाइलेज, और कौन से निकलते हैं, लाइपेज। एमाइलेज क्या करता है आपको पता है, स्टार्च को माल्टोज में, लाइपेज क्या करता है, फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में, ठीक है। तो पांच तरह के एंजाइम। अब देखिए अग्न्याशय में सीधे आंसर बता करके चला जाता है। अब देखिए पांच तरह के एंजाइम बता दिया आपको, और कौन किसको डाइजेस्ट करता है ये भी पता चल गया आपको। बात समझ में आ रही है? तो साथियों ये है सही मेथड आपको करने का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर रहे थे, हम्म, अग्न्याशय हो गया इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। दूध, मांस, अंडों में हमें कौन सा कौन सा पदार्थ मिलता है? दूध, मांस एवं अंडे से कौन सा पदार्थ मिलता है? क्या कार्बोहाइड्रेट्स, क्या प्रोटीन्स, क्या वसा, क्या विटामिन्स? बताएं। सेवेंटी नाइन का आंसर बताएं।
बताइए साथियों। तो दूध से क्या मिलता है? दूध से तो मोस्टली सबको पता है कि ज़्यादातर दूध किस, दूध किसके लिए फेमस है, हर किसी को पता हो जाना चाहिए, प्रोटीन्स के लिए, ठीक है। मांस भी किसका अच्छा स्रोत है? प्रोटीन्स का। अंडा किसका अच्छा स्रोत है? प्रोटीन्स का। तो सबका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटीन, ठीक है। अब कार्बोहाइड्रेट कहाँ से मिलता है आपको पता होना चाहिए कि फैट से, सॉरी कार्बोहाइड्रेट का पोटैटो से, राइस से, है ना। फैट से कहाँ, फैट कहाँ से मिलता है? फैट भी आपका जो है विटामिन जो है ये, ये भी हमारे मिल्क से मिलता है, ठीक है। और विटामिन क्या होती है? विटामिन के लिए मोस्टली हमारी क्या होती हैं? मछली, मछलियाँ हो जाती हैं, मांस हो जाते हैं, अंडे हो जाते हैं, दूध होती हैं, ठीक है ना, यकृत हो जाता है, सब्जियाँ हो जाती हैं, खासतौर से सब्जियाँ जो हमारी बहुत ज़्यादा विटामिन के लिए हैं, विटामिन हमको सब्जियों से ही मिलता है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर पता चलेगा ना, प्रोटीन हो गया। क्वेश्चन नंबर एट्टी, एट्टी क्या है? स्टार्च तथा अथवा कार्बोहाइड्रेट का पाचन किससे होता है, बताइए। अब देखिए यहाँ पे छः ऑप्शन दे दिया आपको, अभी तक तो चार ऑप्शन वाले आप क्वेश्चन किए होंगे, यहाँ छः ऑप्शन है। स्टार्च तथा कार्बोहाइड्रेट का पाचन किससे होता है बताइए। इरेप्सिन से, एमाइलेप्सिन अथवा एमाइलेज से, स्टिप्सिन से, पेप्सिन से, पेप्टिडेज से, लाइपेज से, बताइए। स्टार्च का पूछ रहा है, स्टार्च, बताइए साथियों क्वेश्चन नंबर एट्टी का आंसर छूटना तो नहीं चाहिए, ठीक है, बताइए। तो स्टार्च या, या कार्बोहाइड्रेट का मैंने बता दिया कि हमारी सैलिवरी से हमारी जो, जो हमारी, इसका आंसर मैं बताता हूँ, एमाइलेज, एमाइलो, एमाइलोप्सिन या एमाइलेज। और एमाइलेज कहाँ से निकलता है? हमारी सलाइवा से, सलाइवा से निकलता है एमाइलेज नामक एंजाइम, जो क्या करता है, स्टार्च को किस में ब्रेक करता है, माल्टोज में, ठीक है। स्टार्च किसमें, किसमें तोड़ता है, माल्टोज में, ठीक है। तो चलिए next question, question number eighty one, eighty one क्या है? प्रोटीन्स को पचाने वाला एंजाइम होते हैं लाइपो, लाइपोलाइटिक, प्रोटियोलिटिक, स्टेरॉइड्स, फास्फोलाइटिक। बताएं 81 का आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटीन्स को पचाने वाले एंजाइम जो होते हैं वो क्या होते हैं? लाइपोलाइटिक होते हैं क्या? तो ऐसा तो है नहीं, ठीक है। और क्या है? एस्टेरॉइड्स तो बिल्कुल नहीं हो सकते हैं, फास्फोलिपिड्स फास्फोलाइटिक भी नहीं होते हैं, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सेकेंड जो होती है प्रोटीन को पचाने वाले प्रोटियोलिटिक एंजाइम, ठीक है, प्रोटियोलिटिक जो एंजाइम होती हैं वो प्रोटीन को पचाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 82, कौन से एंजाइम सब प्रोटीन पाचक हैं? सब प्रोटीन पाचक मतलब क्या? कौन से इसमें से एंजाइम है जो सभी, सब इसमें जो जो एंजाइम का ऑप्शन दिया है सब प्रोटीन को पचाते हैं, कौन सा? ट्रिप्सिन, पेप्सिन और erepsin, trypsin, amylase, ptyalin, pepsin and erepsin, और इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या आंसर होगा?
तो इनमें से कोई नहीं आंसर तो सीधे कट हो गया। टाइलिन जो होता है, टाइलिन की वजह से ऑप्शन नंबर थर्ड कट हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि टाइलिन जो होती है हमारी लार में पाई पाई जाती है, सलाइवा में, जिसे हम एमाइलेज भी बोलते हैं, तो टाइलिन बोलते हैं। और जो टाइलिन किसका पाचन करता है? स्टार्च का, माल्टोज में, ठीक है, तो ये भी कट गया। अब ट्रिप्सिन जो है, ट्रिप्सिन और एमाइलेज, तो ट्रिप्सिन तो सही था लेकिन एमाइलेज की वजह से कट हो गया। क्यों? कि एमाइलेज या टाइलिन एक ही बात है। एमाइलेज किसका करता है? स्टार्च का भी तो बता रहा हूँ कि स्टार्च या टाइलिन बोलते हैं जो हमारी सलाइवा से निकलता है, जो स्टार्च का माल्टोज में कन्वर्ट करता है, तो ये भी गलत हो गया, तो ये भी कट हो गया ऑप्शन। ऑप्शन नंबर बचता है एक, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? एक, यानी ट्रिप्सिन, पेप्सिन और इरेप्सिन, ये तीनों एंजाइम किसके पाचक हैं? प्रोटीन के पाचक हैं। देखिए साथियों कितना क्लियर आपको हो रहा है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन से आपको कितने क्वेश्चन रेडी हो रहे हैं। आमाशय में भोजन के बैक्टीरिया को कौन नष्ट करता है? जो आमाशय में जो भोजन की जो भोजन के साथ जो जर्म्स या बैक्टीरिया आ जाते हैं उसको कौन नष्ट करता है? पेप्सिन, पित्त, श्लेष्म, H C L, rennin, sodium bicarbonate. बताएं, सोडियम बाइकार्बोनेट का फार्मूला आपको पता है, N A H C O three, ठीक है। चलिए बताइए क्या हो जाएगा ऑप्शन। तो साथियों क्या है, पेप्सिन तुम्हारी प्रोटीन के लिए पचाता काम करता है, ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। बाइल क्या करता है? बाइल हमारी क्या करता है, हमारा मीडियम क्या बनाता है, एल्कलाई बना देता है बाइल, और एल्कलाई बनाता है, प्लस क्या करता है, ये फैट को पचाने में हेल्प करता है। बाइल का काम होता है जो आमाशय की जो एसिडिक मीडियम होती है उसको, उस एसिडिक मीडियम को ख़त्म करना, नहीं तो हमारी जो आंत की दीवार में अल्सर बन जाएगा, चोट बन जाएगा, घाव बन जाएगा। प्लस वहाँ पे एंजाइम जो आंत की जो एंजाइम होती है छोटी आंत की, वो सब ज़्यादातर क्षारीय माध्यम में काम करती हैं, अम्लीय माध्यम में काम नहीं करती हैं। तो बाइल का मेन फंक्शन है कि फैट के जो हेल्प करना ही है डाइजेशन में। दूसरा मेन इसका फंक्शन है कि यह जो आंत की, छोटी आंत की जो, जो आंत सॉरी आमाशय की जो अम्लता रहती है ना, उसको ख़त्म करना, ताकि क्षारीय माध्यम दे सके छोटी आंत में एंजाइमों के फंक्शन के लिए, ठीक है। तो श्लेष म्यूकोसा से तो हो नहीं सकता, ठीक है। रेनिन जो है, ये रेनिन क्या करती है, ये प्रोटीन को पचाती है, किसमें, कैसिनोजन प्रोटीन जो मिल्क में मिलती है उसको किसमें, पैराकेसिन या केसिन में पचाती है। तो ये हो जाएगा। सोडियम बाइकार्बोनेट है ये नहीं है, मैंने बता ही दिया। तो ऑप्शन बचता है क्या, option number four H C L, ठीक है। हालांकि किसी को पता रहा होगा, लेकिन मैंने बाकी सब ये मोस्टली लोगों को पता होगा, लेकिन मैंने ये बस सब बता दिया आपको डिटेल में। हम लोग क्या कौन सा मेथड, एनालिटिकल मेथड से साथियों क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। चलिए ये आपका लिखा है vitamin C, vitamin C. Question eighty four, जब जल यात्रियों को ताज़ा फल, सब्जी, नींबू, आलू आदि खाने को नहीं मिलते, अर्थात विटामिन सी एस्कॉर्बिक अम्ल की कमी होती है, तो इनमें से कौन सा रोग हो जाता है? सूखा रोग, किलोसिस, रक्तक्षीणता, स्कर्वी रोग, बेरी बेरी, गठिया, रतौंधी। तो बताइए क्यों हो जाता है, कौन सा रोग हो जाता है? तो इसका आंसर तो हर किसी को पता होगा, ठीक है, नहीं तो मैं बताऊंगा ही। बाकी सब हम लोग रोग देख लेते हैं। यहाँ से क्या होगा कि बाकी और विटामिन कौन सी कमी रोग होती, कमी हो, विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, ये क्लियर हो जाएगा। तो सूखा रोग फट सबको पता है, विटामिन डी। किलोसिस, किलोसिस मैंने बताया था किसकी कमी से होता है, विटामिन बी बी टू, ठीक है ना, बी टू की कमी से, जिसे हम क्या बोलते हैं, राइबोफ्लाविन, है ना, किलोसिस जिसे बोलते हैं, ठीक है। रक्त क्षीणता, रक्त क्षीणता किसकी कमी से होती है? फॉलिक एसिड, एक मैंने बताया आपको, विटामिन बताया था आपको, किसी को पता है कि नहीं, याद आ रहा है? फॉलिक एसिड मैंने एक बताया था विटामिन, ठीक है, जिसे हम क्या विटामिन बी नाइन से इलेवन तक भी बोलते हैं, ठीक है ना, folic, folic acid. Beri beri किसकी वजह से? विटामिन बी वन की वजह से। गठिया रोग जो होता है साथियों, जो इसमें जोड़ों में दर्द होने लगती है, गठिया, गठिया रोग, तो ये खासतौर से किसी विटामिन की कमी से ऐसा नहीं है, ठीक है। हालांकि इसमें ये थोड़ा सा विटामिन बी सिक्स पैराडॉक्सिन जो होता है ये पेशियों में ऐंठन वाली काम कर सकते हैं, लेकिन विटामिन खासतौर से विटामिन का रोग नहीं है, ठीक है। और रतौंधी तो आपको पता ही है विटामिन ए, तो अब हो गया। और विटामिन सी से कमी से कौन सा रोग हो जाता है? ये विटामिन सी कमी से स्कर्वी रोग, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर स्कर्वी रोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 85, कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद कौन है? कार्बोहाइड्रेट पच करके अंतिम उत्पाद इसका क्या बनता है? Glucose, galactose, fructose, monosaccharides, disaccharide, sucrose, maltose, galactose, glycerol, galactose, glucose, maltose या फोर्थ ऑप्शन ग्लाइकोज। जब कार्बोहाइड्रेट पचता है तो लास्ट में क्या बचता है बताएं, इसका अंतिम उत्पाद क्या बचता है? 85 का आंसर बताएं, क्वेश्चन नंबर 85। तो क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट जो होता है, जब कार्बोहाइड्रेट पचता है तो क्या होगा? ये डाइसैकेराइड तो कभी नहीं बन सकता क्योंकि कार्बोहाइड्रेट खुद ही मोनोसैकेराइड्स है, ठीक है। ग्लिसरॉल कभी नहीं हो सकता, ये फैटी एसिड और ग्लिसरॉल का मामला हो जाएगा, तो ये भी गलत, ये भी गलत। ग्लाइकोजन क्या है? ज़्यादा excess of glucose converted into glycogen. When the in our body means in our blood means glucose level is high, then our liver is do a process by a process glycogen, glycogenesis means convert the glucose, blood glucose into glycogen, ठीक है। तो ये ग्लाइकोजेनेसिस हो गया, ठीक है, ग्लाइकोजन हो गया। तो ऑप्शन बच जाता है क्या? ऑप्शन नंबर एक, यानी कि ऑप्शन नंबर एक से यानी ग्लूकोज, गैलेक्टोज, फ्रक्टोज और मोनोसेक्राइड्स, ये सब मोनोसेक्राइड्स है, इन्हीं सबको हम मिला करके क्या कार्बोहाइड्रेट्स भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 86, आमाशय में पीएच होता है। देखिए आगे क्वेश्चन, आमाशय, आमाशय का पीएच कितना होता है बताइए? क्या सात होता है? सात होता जाता है तो न्यूट्रल हो जाता है, ना तो वो अम्लीय रह जाएगा ना क्षारीय रह जाएगा। क्या आठ होता है? आठ हो जाएगा तो अल्कलाई हो जाएगा, अल्कलाई हो जाएगा, ठीक है। अल्कलाई मतलब क्षारीय इसे बोलते हैं हिंदी में, क्षारीय, ठीक है। और क्षारीय माध्यम कहाँ का होता है? क्षारीय माध्यम होता है हमारी आ, आ, छोटी आंत का, ठीक है। और क्या है? तीन, जब तीन हो जाता है तो ये क्या हो जाता है? एसिडिक हो जाता है, मतलब कि अम्लीय हो जाता है, ठीक है, अम्लीयता बढ़ जाती है। और अम्लीयता हमारे किसकी होता है, अम्ल हमारी हमारी आंत का जो है आमाशय का, आंत नहीं सॉरी, आमाशय का जो पीएच मान होता है उसकी क्या होती है, वो होता है सेवन से below seven, means below seven होता है। ठीक है साथियों, बिलो सेवन होता है। तो ये हमारी अम्लीय माध्यम किसका होता है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। ठीक है, क्योंकि ग्यारह तो क्षारीय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एटी सेवन क्या है, एमाइलेज द्वारा स्टार्च का पाचन मुख्यतः कहाँ होता है? एमाइलेज एंजाइम द्वारा मुख्यतः पाचन कहाँ होता है? क्या आमाशय में होता है, क्या यकृत में होता है, क्या पेशियों में होता है, क्या ग्रहणी में होता है? पेशियाँ सीधे काट दीजिए। ग्रहणी में, ड्यूडेनम में होता है क्या एमाइलेज? एटी सेवन का आंसर बताइए। एटी सेवन यकृत में होता है क्या? यकृत हमारा क्या करता है? नो डाइजेस्टिव एंजाइम, मैंने बताया था आपको, केवल और केवल ये बाइल का सिक्रीशन करता है, ठीक है ना, जो किसके फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है बाइल। आमाशय में हमारे क्या होता है, हमारी आमाशय से एक एंजाइम बस सिक्रेट होती है, कौन सी, जिसे बोलते हैं सॉरी गैस्ट्रिक जूस बोलते हैं, गैस्ट्रिक जूस, ठीक है ना, आमाशय से। तो क्या हो गया, कौन सा कट गया, सॉरी क्या क्या कट गया हमारा, आमाशय कट गया, यकृत कट गया, पेशी कट गया, तो बचा क्या, ग्रहणी, ठीक है, एमाइलेज। और इसके अलावा दूसरा क्या, स्टार्च का पाचन कहाँ होता है साथियों, आपको पता है? ग्रहणी के अलावा कहाँ पाचन होता है? हमारी मुख में, बक्कल कैविटी जिसे बोलते हैं, बक्कल कैविटी, मुंह ना, ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए और क्या है, अग्न्याशयी रस किसके पाचन में भाग लेता है? अग्न्याशयी रस किसके पाचन में भाग लेता है? प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट्स, न्यूक्लिक अम्ल, या फिर प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन एवं वसाएं, केवल प्रोटीन्स। जो अग्न्याशयी रस है, पैंक्रियाटिक जूस है, वो किसके किसके आ, पाचन में हेल्प करता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर 88 का आंसर बताइए, 88 का आंसर बताइए साथियों। तो अब किसी को पता होगा कि अग्न्याशयी रस से कितने एंजाइम निकलते हैं? पांच। मैं कई बार बता चुका साथियों, पांच तरह के एंजाइम, मैं सीधे नाम बताऊंगा कौन कौन सा। ट्रिप्सिन, ठीक है, काइम काइमोट्रिप्सिन, ठीक है, कार्बोक्सी पेप्टिडेज, कार्बोक्सी पेप्टिडेज, एमाइलेज, और क्या बचा था लास्ट में, लाइपेज। कितने हो गए, एक दो, एक दो तीन चार पाँच। कहाँ से निकलता है सब? पैंक्रियाटिक जूस से। अब जब मैं नाम बताया था तो आपको पता होना चाहिए कि कौन किसको पचाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा जो ट्रिप्सिन होती है वो प्रोटीन्स को पचाती है, ठीक है। बचा वसा, फैट, यानी फैट, फैट को कौन बचाता है, मैंने लाइपेज बताया था, लाइपेज, तो लाइपेज भी मिल गया। कार्बोहाइड्रेट्स को कौन पचाता है? एमाइलेज मैंने बताया अभी आपको, एमाइलेज होता है, तो ये भी मिल गया। न्यूक्लिक अम्ल को कौन पचाता है बताइए? जो कार्बोक्सी पेप्टिडेज होते हैं वो पॉलीपेप्टाइड्स और पेप्टोन्स को कन्वर्ट कर देता है। जो कार्बोक्सी पेप्टिडेज होता है ना वो अमीनो अम्ल में पचा देता है, अमीनो अम्ल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? 88 का, 88 का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, ठीक है, क्योंकि उसमें 5 तरह की एंजाइम मिलती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89, उपयुक्त दृष्टि ज्ञान के लिए आवश्यक विटामिन, सही दृष्टि के लिए मतलब आंखों के लिए सबसे जो आवश्यक विटामिन है वो कौन सी है? क्या विटामिन डी है, विटामिन ए है, विटामिन के है, विटामिन ई तो नहीं है। Vitamin K blood clot, blood clotting के लिए पता है ना, ठीक है। ई टोकोफेरॉल जिसे बोलते हैं, और किसमें? जनन क्षमता के लिए। और क्या विटामिन डी, ये क्या है? रिकेट्स रोग होता है, सूखा रोग, तो ये हो नहीं सकता, तो ऑप्शन नंबर कौन सा है? Option number A, sorry second, 2, vitamin A जो है जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेप्सिन लगभग 2 पीएच पर प्रोटीन्स को अमीनो अम्लों में तोड़ता है, 7 पीएच पर प्रोटीन्स, प्रोटीन्स को अमीनो प्रोटियोजेस और पेप्टोन्स में तोड़ता है, 7 पीएच और प्रोटीन्स को अमीनो अम्लों में तोड़ता है, 3 पीएच और प्रोटीन्स को प्रोटियोजेस और पेप्टोन्स में तोड़ता है। क्वेश्चन नंबर 90 का आंसर बताइए, 90 का क्या पूछ रहा है? पेप्सिन। अब मैंने बताया था पेप्सिन कहाँ से होता है, सबसे पहले ये तो बताइए कि पेप्सिन कहाँ से, गैस्ट्रिक जूस से, यानी हमारी आमाशय में प्रोटीन का पाचन होता है, पेप्सिन प्रोटीन को पचाता है। और मैंने बताया था कि आमाशय का जो अम, जो पीएच वैल्यू होती है, पीएच मान जो होता है, पीएच मान समझते हैं ना, किसी भी विलयन का, किसी भी सोल्यूशन का, उसका वो अम्लीय कि क्षारीय है, उसकी पीएच वैल्यू क्या है, ठीक है, तो उसको हम अम्लीय बोलते हैं। तो अम्लीय क्या हो जाता है? अम्लीय क्षारीय 7 से जब नीचे होता है पीएच तो अम्लीय होता है, 7 से ऊपर होता है तो क्षारीय होता है। और आमाशय में चिल्ला चिल्ला बताया हूँ कि हमेशा अम्लीय इसका माध्यम होता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अब देखिए 7 से अगर स-, 2 पीएच पर प्रोटीन्स को अमीनो तो 2 हो गया क्या, 2 प्रोटीन्स पे प्रोटीन्स को अमीनो अम्लों में तोड़ता है कौन, पेप्सिन। तो ऐसा नहीं है अमीनो अम्लों में तो नहीं तोड़ता, इसलिए गलत हो जाएगा, ठीक है। प्लस 2 प्रोटीन्स पे तो अम-, अम्लीय तो मिल रहा है, लेकिन अमीनो अम्लों में नहीं तोड़ता प्रोटीन्स को पेप्सिन, ठीक है। किस में तोड़ता है, किस में तोड़ता है, पेप्टोन्स एंड पेप्टिडेज में, ठीक है, या प्रोटियोजेज एंजाइम में, ठीक है, और पेप्टोन्स में, मैं बता रहा हूँ ना। चलिए तो क्या हो जाएगा, 7, तो ये गलत हो गया, 7 पर क्या हो जाएगा, ये तो न्यूट्रल हो जाएगा, सीधे कट जाएगा, 7 पर फिर किस सीधे कट जाएगा, 3 पीएच पे इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number 4, option number 4, 3 pH पर प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में और प्रोटियोजेज में या किसमें, पेप्टाइड्स में तोड़ता है, और 3 पीएच होना चाहिए। ये अमीनो अम्ल की वजह से गड़बड़ हो गया, गलत हो गया ये पहला वाला आंसर। और दूसरा ये तो सेकंड और थर्ड तो इसलिए गलत हो गया क्योंकि ये 7 दे दिया, 7 पर न्यूट्रल होता है पीएच। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91, लंबे समय तक निकोटीनिक अम्ल की कमी से हो सकने वाला रोग, निकोटीनिक एसिड किसका नाम है? निकोटीनिक एसिड किसे बोलते हैं बताइए, पता है क्या किसी को? निकोटीनिक एसिड क्या रोग हो जाएगा? बेरी बेरी, पेलाग्रा, स्कर्वी, रिकेट्स, रक्त क्षीणता, ऑस्टियोमलेशिया, क्लीजोरो सॉरी किंजरो थैलमिया। सात ऑप्शन दे दिया, अभी तो चार ही ऑप्शन आप पढ़े होंगे, मोर कंफ्यूजन बताइए, लेकिन जो पढ़े होंगे विटामिन स्टिक से उनको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। बताइए 91 का आंसर बताइए, 91 का आंसर। तो साथियों निकोटीनिक एसिड किसका नाम है? निकोटीनिक एसिड बेटा जो है निकोटीनिक, निकोटीनिक एसिड ये किसका केमिकल नेम, रासायनिक नाम है? ये नाम है आपका विटामिन बी थ्री का। विटामिन बी थ्री को निकोटीनिक एसिड या नियासिन भी बोलते हैं, ठीक है, जिसकी कमी से क्या पेलाग्रा रोग होता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? लंबे समय तक निकोटीनिक एसिड की कमी से क्या हो जाएगा? पेलाग्रा। बात समझ में आ रही है? डर्मेटाइटिस भी जैसे बोलते हैं, या फोर्डिट सिंड्रोम भी इसी की वजह से होता है, ठीक है, विटामिन बी थ्री की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92, कशेरुकियों के आमाशय में पाचन होता है। कशेरुकी मतलब वर्टिब्रेट्स, जिसमें वर्टिब्रल कॉलम पाई जाती है, ठीक है। वर्टिब्रल कॉलम मतलब कशेरुक दंड, मतलब कितना मतलब लेंगे, यानी जो पीछे रीढ़ की हड्डी होती है उसी को कशेरुक दंड बोलते हैं, ठीक है। दंड क्यों बोलते हैं? क्योंकि डंडे के समान होता है। दंड मीन्स क्या होता है? डंडा, लाठी। 92, कशेरुक क्योंकि आमाशय में पाचन होता है किसका? वसा का, प्रोटीन्स का, कार्बोहाइड्रेट्स का, इन सब का। ये तो सबको बता देना चाहिए। वसा का कहाँ होता है पाचन बताइए? वसा का कहाँ पाचन होता है? दो जगह, पैंक्रियाटिक जूस से, फैट का और लीवर से, लीवर के थ्रू भी पाचन होता है, ठीक है। तो कहाँ पाचन होगा? कार्बोहाइड्रेट्स का माने मुंह में शुरू हो जाता है, मुंह से पचता है और पैंक्रियाटिक जूस से पचता है स्टार्च, ठीक है। तो ये गलत हो गया। तो क्या हो जाएगा? आमाशय में केवल और केवल किसका पाचन? आमाशय में देखिए ना तो कार्बोहाइड्रेट्स का होता है ना तो वसा का होता है, ठीक है। तो आमाशय में केवल किसका पाचन होता है? केवल प्रोटीन्स का होता है। तो 92 का ऑप्शन नंबर सेकेंड, प्रोटीन्स का पाचन आमाशय में। क्वेश्चन नंबर 93 का आंसर बताइए। ट्रिप्सिन पेप्सिन से भिन्न है। ट्रिप्सिन जो है वो पेप्सिन, पेप्सिन से भिन्न है, कैसे भिन्न है बताइए? क्योंकि यह पाचन में सहायक है तो दोनों में भिन्न है, लेकिन दोनों का एक ही, दोनों पचाते हैं किसको? ट्रिप्सिन ही पचाता है प्रोटीन्स को और पेप्सिन पचाता है प्रोटीन्स को। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, लेकिन ये किसकी वजह से भिन्न बताइए, बताइए तो। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत मस्त क्वेश्चन है, एकदम बिल्कुल इंटरेस्टिंग। बताइए। आमाशय के क्षारीय माध्यम में प्रोटीन्स के के वजह से ये भिन्न है, ठीक है, या फिर आमाशय के क्षारीय माध्यम, सेकंड वाला ऑप्शन मैं पढ़ रहा हूँ, आमाशय के क्षारीय माध्यम में कार्बोहाइड्रेट की वजह से भिन्न है। थर्ड, ग्रहणी के क्षारीय माध्यम में प्रोटीन्स की वजह से भिन्न है। फोर्थ क्या हो जाए, ग्रहणी के अम्लीय माध्यम में प्रोटीन्स की वजह से भिन्न है। बताइए तो 93 का आंसर बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ी सी टिपिकल क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बताइए। तो देखिए क्या है, मैंने बताया था कि जो पेप्सिन होता है यह गैस्ट्रिक ग्लैंड से निकलती है, पेप्सिन गैस्ट्रिक ग्लैंड से यानी गैस्ट्रिक जूस में होती है, और इसका जो मीडियम होता है, इसका मीडियम होता है एसिडिक, बात समझ आ रही है, इसका मीडियम होता है एसिडिक और ये गैस्ट्रिक ग्लैंड से निकलती है। और जो ट्रिप्सिन होती है वो पैंक्रियाटिक जूस की वजह से में से निकलता है ट्रिप्सिन, ठीक है। और ट्रिप्सिन जो पैंक्रियाटिक जूस से निकलता है, और जो पैंक्रियाटिक जूस का जो जो स्रावण होता है वो कहाँ होता है, वो सीधे ग्रहणी में होता है, और इसका जो मीडियम होता है वो क्षारी होता है। दोनों प्रोटीन को पचा रहे हैं, आमाशय वाला पेप्सिन भी, ग्रहणी वाला ट्रिप्सिन भी। आमाशय का जो पेप्सिन है इसका माध्यम एसिडिक होता है, अम्लीय होता है, ग्रहणी वाला जो ट्रिप्सिन है इसका माध्यम क्षारीय होता है, इसलिए ये क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, ग्रहणी के क्षारीय माध्यम में प्रोटीन्स की वजह से। बात समझ में आ गई। आमाशय के क्षारीय माध्यम से गलत हो गया ये पहला, आमाशय के क्षारीय माध्यम से गलत हो गया, ग्रहणी के अम्लीय माध्यम से गलत हो गया, ग्रहणी में अम्लीय माध्यम नहीं होता है इसलिए गलत, आमाशय में क्षारीय माध्यम नहीं होता है इसलिए गलत, आमाशय में क्षारीय माध्यम नहीं होता इसलिए गलत, आमाशय में क्षारीय माध्यम नहीं होता इसलिए गलत, इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा, ग्रहणी के क्षारीय माध्यम से, ठीक है। साथियों एकदम हम लोग एनालिटिकल प्रोसेस से चल रहे हैं, कहीं आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा। जो थ्योरी नहीं पढ़ पाए हमारे साथी उनको भी काफ़ी, उनको भी हम थ्योरी न पढ़ने का बहुत अभाव नहीं समझ में आ रहा होगा। बात समझ आ रही है, बहुत कमी नहीं समझ आ रही, क्योंकि मैं एकदम सारी चीज़ें आपको डिटेल में बता दे रहा हूँ। अग्न्याशयी रस के स्रावण को तथा पित्त के संकुचन को प्रेरित करने वाले हार्मोन, जो अग्न्याशयी रस है, पैंक्रियाटिक जूस है, उसके सिक्रेशन और पेशी संकुचन, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन को प्रेरित करने वाला कौन सा हार्मोन है? क्या गैस्ट्रिन है, क्या सिक्रेटिन क्लस और क्या कोलिसिस्टोकाइनिन है, एंटी एंटीरोगैस्ट्रोन है, और क्या ग्लूकागॉन है, या इनमें से कोई नहीं? बताइए। 94 का आंसर बताइए तो, 94 का क्या पूछ रहा है ये देखिए, आमाश अग्न्याशयी रस के स्रावण को, अग्न्याशयी रस पैंक्रियाटिक जूस, और पैंक्रियाटिक जूस के सिक्रेशन को कौन कौन कंट्रोल करता है? मैंने बताया था कौन, मैंने बताया चार्ट में बताया, पढ़ाया है। सिक्रेटिन एंड पैंक्रोजाइमिन हार्मोन्स जो होती है, सिक्रेटिन, बात समझ आ रही है, जिसे को क्या बोलते हैं, कॉलीसिस्टोन, कॉलीसिस्टोकाइनिन भी बोलते हैं, बात समझ आ रही है, पैंक्रोजाइमिन हार्मोन्स को, ठीक है। और ये कहाँ सिक्रेट होती है? ये स्मॉल इंटेस्टाइन के छोटी आंत के म्यूकोसा से, ठीक है सर, ठीक है। तो सिक्रेट होती है तो सिक्रेटिन एवं ग्लाइकोसिस्टोकाइनिन, ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। अग्न्याशयी रस के स्रावण और पित्त के संकुचन को प्रेरित करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 95, आमाशय में एचसीएल का कार्य है, आमाशय में एचसीएल का क्या कार्य है साथियों बताइए। भोजन में उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट करना, भोजन के अवशोषण को बढ़ाना, जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हार्मोन्स को घुलाना, ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में बदलना। तो मुझे तो नहीं लग रहा कि ये किसी को भी साथी को भी कंफ्यूजन इसमें होती है, होनी चाहिए। भोजन के अवशोषण को बढ़ाना बिल्कुल गलत, ट्रिप्सिनोजन को बिल्कुल गलत, एचसीएल को कोई काम ही नहीं है, ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में बदलना एचसीएल की वजह से नहीं होता है, ट्रिप्सिनोजन ट्रिप्सिन में कन्वर्ट होता है, ठीक है। ट्रिप्सिनोजन क्या है, इनएक्टिव एंजाइम है, और क्या है ट्रिप्सिन क्या है, एक्टिव एक्टिव एंजाइम है, ठीक है ना।
ट्रिप्सिनोजन नहीं, पेप्सिनोजन होता है, ठीक है। यहाँ ट्रिप्सिनोजन देखिए दे दिया है कंफ्यूजन में आपको, बात समझ में आ रही है। और बल्कि एच सी एल काम करता है, पेप्सिनोजन को पेप्सिन में एक्टिव करता है, ट्रिप्सिनोजन को नहीं। ट्रिप्सिन तो एक्टिव खुद ही फॉर्म में रहता है, ठीक है, इसलिए ये गलत कंफ्यूज मत होइएगा। जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित एंजाइमों को खुलाना, ये भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड, सॉरी ऑप्शन नंबर फर्स्ट, भोजन में उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट करना ही एच सी एल का काम है, ठीक है। आए बैक्टीरिया और जर्म्स को मारता है, किल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96, हमारी आहार नाल में माल्टेज नामक एंजाइम की पीएच पर, किस पीएच पर भोजन पर क्या प्रक्रिया होती है? हमारी आहार नाल में माल्टेज एंजाइम की किस पीएच पर भोजन पर क्या प्रतिक्रिया होती है? क्या पीएच सेवन से अधिक पर मंड को माल्टोज में तोड़ना, पीएच सेवन से कम पर मंड को माल्टोज में तोड़ना, पीएच सेवन से अधिक पर माल्टोज को ग्लूकोज में तोड़ना, पीएच सेवन से कम, पीएच सेवन से, सेवन से कम पर माल्टोज को ग्लूकोज में तोड़ना। चलिए बताइए तो, माल्टेज हमारी आहार नाल में पूछ रहा है, तो साथियों आहार नाल से सीधे ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि आहार नाल में जो होता है वो क्या होता है, उसका माध्यम अम्लीय नहीं होता, वो क्षारीय होता है। यहाँ सेवन दिया तो इसको न्यूट्रल मान लीजिए, न्यूट्रल तो नहीं ले सकते। हमारी आहार नाल का माध्यम हमेशा और हमेशा क्षारीय होता है। और क्षार क्या होते हैं, जो क्षार होता है ना, क्षार जो होता है वो मोर देन सेवन होता है। जब सेवन उस, उस विलयन का जब पीएच मान सात से ज़्यादा होगा तब वो सेवन, तब वो क्षारीय हो जाएगा, ठीक है, क्षारीय हो जाएगा। तो क्या कह रहा है, पीएच सेवन से कम जहाँ है, सात से कम जहाँ, वो तो सीधे काट दीजिए। सात से कम गलत, ऑप्शन नंबर सेकंड, सात से कम ऑप्शन नंबर फोर भी गलत, ठीक है, सीधे गलत हो गया दोनों। अब क्या कह रहा है, माल्टेज का पूछ रहा है, आहार नाल में पूछ रहा है, तो पीएच सेवन से अधिक तो क्षारीय हो जाएगा, पर माल्ट मंड को माल्ट माल्टोज में तोड़ना, क्या माल्टेज का एंजाइम, माल्टेज एंजाइम। तो क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 96 का आंसर क्या हो जाएगा, 96। अब देखिए पीएच सेवन से अधिक पर मंड को मा, माल्टोज में तोड़ना, और दूसरा आप समझता है पीएच सेवन से अधिक पर माल्टोज को ग्लूकोज में तोड़ना। तो बताइए माल्टेज नामक एंजाइम का क्या कार्य है? जो माल्टेज नामक एंजाइम होता है वो क्या करता है, माल्टेज जो होता है वो माल्टोज को ग्लूकोज में तोड़ता है, मैंने आपको बताया था, ठीक है। माल्टोज को ग्लू, सॉरी हाँ, माल्टोज को ग्लूकोज में तोड़ता है, बात समझ आ रही, कौन, माल्टेज नामक एंजाइम। लेकिन ये मंड को माल्टोज में, ये क्यों नहीं होगा बताइए, कोई साथी बताए। साथियों अब तो कंफ्यूजन नहीं रह जानी चाहिए, मैं कितनी बार बता चुका। जो इस मंड होती है इसको स्टार्च बोलते हैं, क्या बोलते हैं, स्टार्च। और स्टार्च को सेवन से अधिक, अब देखिए स्टार्च को तोड़ने के लिए एमाइलेज या टाइलिन एंजाइम, लेकिन वो क्या होती है, वो सेवन पे या सेवन से कम पे, लेकिन ये सेवन से अधिक पे है तो हमारी ये मुंह में नहीं, हमारी सलाइवा के द्वारा ये नहीं टूटेगा। सलाइवा वाला एंजाइम जो जो एमाइलेज है यहाँ काम नहीं करेगा, ठीक है, बात समझ रहे मंड को माल्टोज नहीं तोड़ेगा। अब यहाँ पे जो हमारा काम करेगा, हमारा पैंक्रियाटिक जूस का काम करेगा, चूँकि उसका भी माध्यम क्षारीय होता है अमाइलेज, वो स्टार्च को मंड में तोड़ता है। लेकिन ये क्या पूछ क्या रहा था, हमारी आहार नाल का पूछ रहा था, इसलिए ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही हो जाएगा, क्योंकि हमारी आहार नाल का ही माध्यम क्या होता है, सात से अधिक होता है और वो माल्टोज को ग्लूकोज में तोड़ता है, ठीक है। लेकिन हमारा जो माल्टेज जो होता है वो स्टार्च मंड को यानी स्टार्च को माल्टोज में कभी नहीं तोड़ता। बात समझ में आ गई, माल्टेज नहीं बल्कि माल्टेज माल्टोज को तोड़ता है। इतना क्लियर साथियों, आप कोई कन्फ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। इसके बावजूद भी कन्फ्यूजन रहती है तो आप वीडियो को पॉज करें, फिर से पूरा थ्योरी हमारा देखें, थ्योरी का लेक्चर देखें, उसका नोट्स देखें, नोट्स बनाएं, फिर आपको न्यूट्रिशन एंड डाइजेशन से कहीं कोई कन्फ्यूजन नहीं रह जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 97, दूध प्रोटीन है क्या? Casein, lactogen, pepsin, myosin, vimentin, albumin, globulin. फटाफट करते हैं। ग्लोब्यूलिन गलत, एम एल्ब्यूमिन गलत, क्योंकि ये बाइल के बाई प्रोडक्ट्स हैं। वाइलेटिन बिल्कुल नहीं, मायोसिन हमारी मसल्स में पाई जाने प्रोटीन। पेप्सिन क्या है? नाइन्टी सेवन का आंसर बताइए, नाइन्टी सेवन। पेप्सिन हमारी क्या है? एंजाइम है जो प्रोटीन को खुद ही तोड़ती है, पेप्सिन। लैक्टोजन क्या है? लैक्टोजन क्या है? ये लैक्टोज, लैक्टो मिल्क शुगर में जो है, जो लैक्टेज एंजाइम होता है लैक्टोज को तोड़ता है, ठीक है। तो केस दूध में जो पाई जाने वाली प्रोटीन है, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? दूध में पाई जाने वाली प्रोटीन का ऑप्शन है, आंसर होता है केसीन प्रोटीन जो होती है वो दूध में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 98, हमारे रक्त में उपस्थित सामान्य शर्करा होती है। हमारे जो ब्लड में सामान्य शर्करा उपस्थित है, नॉर्मल ग्लूकोज, हमारे ब्लड ग्लूकोज जिसे बोलते हैं, उसका वो सामान्य शर्करा कौन सी होती है? क्या ग्लाइको गैलेक्टोज होती है, क्या लैक्टोज होती है, क्या सुक्रोज होती है, क्या ग्लूकोज होती है? 98 का आंसर बताइए। इसे भी तो किसी को कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। गैलेक्टोज जो है ये ग्लूकोज और गैलेक्टोज का ये बाई प्रोडक्ट है। हमारा लैक्टोज जब टूटता है तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज में, तो ये दूध तो जरूरी नहीं कि मीन्स मिल्क ही सबके बॉडी में ब्लड में चलता है, ऐसा तो है नहीं। लैक्टोज मैंने बता ही दिया, ये मिल्क शुगर है। लैक्टोज जो है वो क्या मिल्क शुगर है। तो ऑप्शन नंबर क्या, फर्स्ट गलत, सेकंड गलत। सुक्रोज क्या है, इसको केन शुगर भी बोलते हैं, केन शुगर, केन शुगर समझते हैं? अरे गन्ना हो, ऊख, ऊख, गन्ना है ना, ऊख, ईख जिसे बोलते हैं आप, तो ये भी गलत हो जाएगा। तुम्हारा ब्लड शुगर जो होता है वो क्या है, ग्लूकोज। ग्लूकोज का लेवल बढ़ता है ना, सीधे लोग बोलते हैं ग्लूकोज का लेवल बढ़िया बढ़ गया इनका, ठीक है साथियों। थोड़ा सा इसका ऑप्शन कट गया है, लेकिन मैं आप घबरा नहीं, मैं पढ़ के सुना दूंगा आपको। चलिए पहले पढ़ता हूँ क्वेश्चन। पाचन में क्या होता है? बड़े भोजन कण छोटे कणों में टूटते हैं, अविसरणी अविसरणशील भोजन कण अपने विसरणशील घटकों में टूटते हैं, और क्या लिख रहा है, स्टार्च ग्लाइकोजन में बदलता है, और क्या है, ग्लू, ग्लू, घुलनशील भोजन से जीवद्रव्य बनता है, घुलनशील भोजन से जीवद्रव्य बनता है। अब बताइए क्वेश्चन नंबर 99 का आंसर क्या होगा?
तो क्या है, पाचन में क्या होता है? स्टार्च से ग्लाइकोजन में बदलता है, ऐसा तो होता नहीं, ऑप्शन नंबर थर्ड गलत हो जाएगा। मैं इसलिए पहले काट दूँ आपको कम दिख रहा है, मैं इसलिए सीधे काट दूँ कि यह है नहीं। ऑप्शन नंबर फोर क्या दिया है? घुलनशील भोजन से जीव द्रव्य बनता है, जीव द्रव्य ऐसा तो है नहीं, ये भी गलत कट गया। अब ऑप्शन नंबर बचता है आपको दो आपके पास, ठीक है। क्या बड़े भोजन कण छोटे कणों में टूटते हैं पाचन में? तो ऐसा हम पढ़े जो जरूर है, बड़े भोजन छोटे कणों में, लेकिन पाचन में क्या ऐसा ही होता है क्या? पाचन में बस केवल दो ही तरह के प्रोसेस होती है क्या? अरे फिजिकल डाइजेशन भी होता है और केमिकल डाइजेशन भी होता है, ठीक है। अविसरणशील भोजन कण अपने विसरणशील घटकों में टूटते हैं। अविसरणशील मतलब जो घुलनशील नहीं हो सकते, जिनका विसरण नहीं हो सकता है, विसरण मतलब डिफ्यूजन, यानी इसमें आर पार नहीं हो सकते, घुल नहीं सकते, किसी अपना माध्यम नहीं चेंज कर सकते, उनको अविसरणशील बोलते हैं। तो ऐसा इसमें कन्वर्ट करना है कि वो किसी दूसरे फॉर्म में घुल सकें, सॉल्यूशन में घुल जाएँ, या वो यहाँ वहाँ जा सके, आर पार हो सके, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सेकेंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखते हैं हंड्रेड, नाइन्टी नाइन हम लोग साथियों कर लिए हैं, अब हंड्रेड देख लेते हैं क्या है। मनुष्य की आंत में अवशोषित वसी अम्ल एवं मोनोग्लिसराइड रुधिर में पहुंचने से पहले कहाँ पहुंचते हैं? मनुष्य की आंत में अवशोषित जो फैटी एसिड जो ऑब्जॉर्व किया गया है एवं मोनोग्लिसराइड्स जो होती हैं, रुधिर में पहुंचने से पहले कहाँ पहुंचता है? मैंने लेक्चर में इसको बढ़िया से समझाया है, जो लेक्चर देखोगे तुरंत उनको समझ में आ जाएगा, ठीक है। आंत की अवशोषी कोशिकाओं में, यकृत पोर्टल सिरा में, अग्र मेसेंट्रिक सिरा में, लसिका वाहिनियों में। बताइए हंड्रेड का आंसर क्या हो जाएगा? तो क्या होता है, या आंत की, ऑप्शन नंबर ए, आंत की अवशोषी कोशिकाओं में पहले पहुंचता है, ब्लड में पहुंचने से पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेलाग्रा रोग किस पदार्थ की निरंतर कमी से होता है? पेलाग्रा, पेलाग्रा रोग किसकी कमी से हो जाएगा? क्या फॉलिक एसिड की कमी से हो जाता है, क्या थायमिन की कमी से हो जाता है, क्या नियासिन, क्या एस्कॉर्बिक अम्ल? तो एलिमिनेशन मेथड से देख लेंगे, फटाफट देख लेते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी गलत, पेलाग्रा रोग विटामिन सी से नहीं ना होता है, स्कर्वी रोग होता है ना। थियामिन विटामिन बी वन, ठीक है, बताइए विटामिन बी वन, और ये बेरी बेरी रोग इसको बोलते हैं, तो पेलाग्रा रोग है विटामिन बी वन से बेरी बेरी, तो ये भी गलत, ठीक है, ये भी गलत, ये भी गलत। बचा दो, फॉलिक एसिड किसकी कमी से, इसकी कमी से क्या हो जाता है? एनीमिया, इसकी कमी से होता है एनीमिया रोग, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बच जाता है क्या, ऑप्शन नंबर थर्ड नियासिन, जिसे हम बोलते हैं क्या, विटामिन बी थ्री, है ना, इसकी कमी से पेलाग्रा रोग होता है। चलिए next question, question number one eight two, इनमें से कौन सा कार्य आमाशय में स्रावित एच सी एल का नहीं है? जो आमाशय में एच सी एल स्रावित किया जाता है उसका कौन सा कार्य नहीं है? प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में तोड़ना, भोजन और जल के साथ आए जीवाणुओं को नष्ट करना, पेप्सिन की क्रिया को प्रेरित करना, और क्या दिया है, तंतुओं, तंतुकीय भोजन को कोमल बनाना।
बताइए क्या कार्य इसमें से नहीं है? 102, क्वेश्चन नंबर 102 का आंसर बताइए। कार्य नहीं पूछ रहा है, ठीक है, एच सी एल का, एच सी एल का कार्य पूछ रहा है। तो भोज-, भोजन और जल के साथ आए जीवाणुओं का काम तो है, उनको नष्ट करना तो है। पेप्सिन की क्रिया को प्रेरित करना ये तो है। पेप्सिन को क्या करता है, अ, जो, अ, पेप्सिनोजन जो होता है उसको कन्वर्ट कर देता है एच सी एल किसमें, पेप्सिन में, ठीक है, एक्टिव, अ, वो प्रोटीन पाचक एंजाइम में कन्वर्ट हो जाता है। और क्या दिया है, तंतुकीय भोजन को कोमल बनाना, यह भी काम है। जो फाइबरस प्रोटीन होते हैं उनको कहा है, उनको फाइबर को तोड़ता है, यह भी काम है। यह काम नहीं है, कौन सा ऑप्शन नंबर फर्स्ट नहीं है, ये वाला, इसका ऑप्शन नंबर ये प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में तोड़ना, यह इसका काम नहीं है, ये पेप्सिन का काम है, ठीक है। चलिए next question, question number one hundred three, one hundred three, यदि किसी व्यक्ति के मसूड़ों में खून बहता है तो उसे अपनी दैनिक खुराक में क्या लेना चाहिए, बताइए। क्या दूध लेनी चाहिए, क्या गाजर लेना चाहिए, क्या नींबू लेना चाहिए, क्या मक्खन लेना चाहिए? 103 बताइए, 103 का आंसर बताएं, क्वेश्चन नंबर 103। तो दूध से क्या होगा, दूध से तो हमको प्रोटीन मिलेगी, प्रोटीन का काम कोई ब्लड से मिल्किंग वो है नहीं। इससे विटामिन ए मिलेगा गाजर से, मक्खन से क्या मिलेगा, ये हमारी, अ, वो क्या फैट वगैरह बढ़ाता है, ठीक है। और तो हमारा क्या हो जाएगा, अब विटामिन सी जो, जो ब्लड आता है दांत में तो विटामिन सी की कमी से होता है, और विटामिन सी किससे मिलता है, नींबू में, नींबू जो है बेस्ट सोर्स है, ठीक है। Next question, question number 104, इनमें से किस सेट से सब जैव उत्प्रेरक पदार्थ है? कौन सा ये सेट दिया हुआ नीचे, इसमें से कौन जैव उत्प्रेरक पदार्थ है? Peptidase, amylase and rennin, myosin, oxytocin, adrenaline, rhodopsin, pepsin, trypsin, glucose, amino अम्ल, वसी अम्ल। बताएं 104 का आंसर बताएं, इसमें से कौन है सब जैव उत्प्रेरक पदार्थ? तो क्या हो जाएगा, देखिए मायोसिन, ऑक्सीटोसिन, एड्रेनालिन, ठीक है ना। तो मायोसिन प्रोटीन होती है, मसल से मिलती है। रोडोप्सिन, पेप्सिन, स्टिप्सिन, रोडोप्सिन जो है ये आंखों से रिलेटेड है। ग्लूकोज ये तो है नहीं, सीधे कट गया, तो ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी कट गया। ऑप्शन नंबर 1, question number first, peptidase, amylase और रेनिन। बात समझ रहे हैं कि नहीं? जैव प्रेरक का मतलब क्या है, जो एंजाइम का पूछ रहा है भाई, सीधे एंजाइम मतलब जैव प्रेरक। एंजाइम का क्या कार्य है, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल, जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है, जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है, उपापचयी क्रिया, उसी को बढ़ाता है ना ये, उपापचयी क्रिया को सीधे बढ़ा देता है एंजाइम, यही तो काम है इसका, ठीक है। जैव उत्प्रेरक का तो काम है, तो पेप्टिडेज भी एंजाइम है, एमाइलेज भी एंजाइम है, रेनिन भी एंजाइम है, बाकी सब में एंजाइम नहीं है सभी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होंगे। 100, 105, क्वेश्चन नंबर 105, ग्लूकोज, सुक्रोज और माल्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज और माल्टोज की श्रेणी का पदार्थ इनमें से कौन सा है? किसमें ग्लूकोज बताइए, मायोग्लोबिन में है, स्टार्च में है, अमीनो अम्ल में है, हीमोग्लोबिन में है, बताइए तो किसमें है? 105 का आंसर बताइए। तो मायोग्लोबिन में तो नहीं है, मायोग्लोबिन कहाँ मिलती है बताइए?
स्टार्च में, ठीक है, अमीनो अम्ल में क्या होता है? अमीनो अम्ल में ग्लूकोज मिलता है क्या? ये तो प्रोटीन का बाइल प्रोडक्ट है, मीन्स डाइजेस्टिव प्रोडक्ट है। और क्या दिया है? हीमोग्लोबिन, ये ब्लड का है मटेरियल, ग्लोबिन प्रोटीन है, प्रोटीन का ये भी पार्ट है, ये प्रोटीन है, अमीनो अम्ल प्रोटीन का पचा हुआ है, ये भी हो गया। स्टार्च क्या है? ये क्या है? ये है भाई क्या, स्टार्च जो है ग्लूकोज भी है, सुक्रोज भी है, और क्या है, माल्टोज भी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा इसका आंसर सही। 105, 106 क्वेश्चन फटाफट देखते हैं साथियों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 106, थियामीन या थायमीन किसका दूसरा नाम है? विटामिन ए का, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का, विटामिन बी वन का, विटामिन बी टू का, डीएनए का समाचार, अनिवार्य अमीनो अम्लों का, एंजाइम का। बता दीजिए तो फटाक से। विटामिन बी रेटिनॉल, बताइए vitamin B one, vitamin B one या विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, वो सीधे खुद ही बोल रहा है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है, उसमें सभी आ जाते हैं विटामिन बी वन से लेकर बारह तक। और क्या है विटामिन बी वन क्या बताइए बताइए बताइए। विटामिन बी टू को क्या बोलते हैं? विटामिन बी टू को बोलते हैं राइबोफ्लाविन, ठीक है ना, ये है, ये राइबोफ्लाविन है, ठीक है। डीएनए समाचार, ये नाइट्रोजनस और बेस होती हैं, ठीक है। अनिवार्य अमीनो अम्ल तो ये दो तरह के होती है, जो बीस होते हैं बॉडी में टोटल होती हैं, एक दस अनिवार्य, दस अनअनिवार्य, ठीक है। एंजाइम तो होता ही नहीं, ये भी गलत, तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी, ये भी, ये भी, सब गलत। ऑप्शन नंबर कौन सा? Option number third, vitamin B one ही तो है थियामीन। चलिए नेक्स्ट, सकस एंड एंटेरिकस का श्रावण करने वाली ग्रंथियां, मैंने खूब बताया है, बताइए सकस एंड एंटेरिकस किसको बोलते हैं? जो इंटेस्टाइनल जूस होती है ना, इंटेस्टाइनल जूस, और इंटेस्टाइनल जूस निकलती कहाँ से है? इंटेस्टाइनल जूस इंटेस्टाइन से निकलेगा भाई, छोटी सी बात, जाहिर सी बात है। इंटेस्टाइनल जूस क्या बोलते हैं इसको, हम एक और नाम से जानते हैं क्या? सकस, ये यू है, सकस और इंटेरिकस। से। अच्छा, बार्थोलिन की ग्रंथियाँ बताइए 107, तो कहाँ से निकलता है? यह हमारी निकलती है लीवर कुहन की दरारों से, ठीक है, मैंने लेक्चर में बताया है। जठर ग्रंथियाँ तो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती हैं, अग्न्याशय पैंक्रियाटिक, बार्थोलिन ग्रंथियाँ तो ये नहीं हो सकता है। क्वेश्चन नंबर वन, जठर रस में उपस्थित प्रमुख enzyme lipase, trypsin, nuclease rennin, amylase trypsin, pepsin, pepsin and H C L. एक सौ आठ, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ का आंसर बताइए, तो क्या हो जाएगा? लाइप, जठर रस में पूछ रहा है गैस्ट्रिक ग्लैंड में, गैस्ट्रिक ग्लैंड में क्या होती है? गैस्ट्रिक ग्लैंड में देखिए तीन ही तरह के एंजाइम निकलती है, मैं बता दे रहा हूँ, आप कंफर्म कर लीजिए। पेप्सिन निकलती है, रेनिन निकलती है, लाइपेज निकलती है। अब देखिए क्या देखिए, पेप्सिन, रेनिन एंड लाइपेज मैंने बता दिया, पेप्सिन, रेनिन एंड एक लाइपेज। क्वेश्चन नंबर 108, 108 का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर, पेप्सिन। अब देखिए एच सी एल नहीं निकलेगा वहाँ तो ये गलत। कहाँ से निकलता है? एमाइलेज हमारे सलाइवा से निकलता है और प्लस पैंक्रियाटिक जूस से निकलता है, गलत हो गया। न्यूक्लियस तो रेनिन जो होता है निकलता है गैस्ट्रिक जूस से, लेकिन ये न्यूक्लियस नहीं निकलता है, तो ये गलत हो गया। लाइपेज मैंने बता दिया कि गैस्ट्रिक जूस, अरे सॉरी पैंक्रियाटिक जूस और सलाइवा से, ठीक है। और ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन जो होता है तो ट्रिप्सिन हमारे किससे? पैंक्रियाटिक जूस से निकलता है, तो सीधे पेप्सिन निकलता है बस केवल किससे? गैस्ट्रिक जठर ग्रंथियों से, ठीक है, option number four. Next question, question number one hundred nine, पित्त में इनमें से किसकी कमी से वसा पाचक कठिन हो जाता है, हो जाएगा? पित्त में इनमें से किसकी कमी से वसा पाचन कठिन हो जाएगा? अगर बाइल्स में किसके? पित्त लवण की वजह से, पित्त अम्ल की वजह से, कोलेस्ट्रॉल की वजह से, पित्त रंगाई की वजह से, बताइए। One hundred and nine, question number एक सौ नौ, तो वसा पाचन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पित्त लवण की वजह से वसा पाचन कठिन हो जाएगा, ठीक है। अगर, अगर पित्त कम हो जाए ना तो पित्त लवण की कमी से वसा का पाचन कठिन हो जाता है, ठीक है। Next question, question one hundred ten, आहार नाल के किस भाग में अग्नाशयी रस मुक्त होता है? देखिए आ गया अग्नाशयी रस, पैंक्रियाटिक जूस पूछ रहा है, पैंक्रियाटिक जूस कहाँ सिक्रेट किया जाता है आहार नाल के? बताइए। आमाशय में, इलियम में, ग्रास नली में, ग्रहण में। वन हंड्रेड टेन खूब साथियों पूछ रहा है, बाइल जो होता है सिक्रेट होता है लीवर से, और लीवर कहाँ से जो सिक्रेट होता है बाइल वो कहाँ? डिओडिनम में, डिओडिनम को ग्रहणी। इसोफेगस बिल्कुल नहीं होगा, ग्रास नली है ये, आमाशय के ऊपर का भाग है। इलियम छोटी आंत का भाग है, डिओडिनम, जेजुनम एंड इलियम तीसरा पार्ट है ये, ये भी गलत। आमाशय में तो बिल्कुल नहीं होगा, आ, ठीक है, अग्नाशय रस। तो आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ग्रहणी, ठीक है। Question number one hundred eleven, तृप्ति एवं प्यास के केंद्र होते हैं, मतलब तृप्ति मतलब सेटिस्फैक्शन, कोई काम करके खा पी करके हमको सेटिस्फैक्शन मिलता है, और प्यास थर्स्ट हमको कहाँ से पता चलता है? अग्र मस्तिष्क में, हाइपोथैलेमस में, पश्च मस्तिष्क में, दृष्टि कैज्मा में। बताइए तृप्ति एवं प्यास, तृप्ति में तो समझ रहे हैं ना, अगर कोई काम करके कुछ भी खा पी करके और भी कोई काम करके संतुष्ट हो गया, वाह I am satisfied, तो कहाँ से कंट्रोल होता है ये? इसका केंद्र कहाँ होता है? एक सौ ग्यारह का आंसर बताएं, क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह बताइए। तो इसका आंसर होता है हमारी जो प्यास कंट्रोल होती है वो हाइपोथैलेमस से कंट्रोल होती है, और सेटिस्फैक्शन भी हमको किसी से सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, किसी से भी सेटिस्फैक्शन मिलने की बात है, किसी सेटिस्फैक्शन मिल रहा है तो वो हाइपोथैलेमस का कंट्रोल है, वो किसी से नहीं मिलता है, ठीक है, कंफ्यूजन ना हो। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड ट्वेल्व, इनमें से कौन सा पदार्थ पॉलीसैकेराइड है? बताइए। पॉलीसैकेराइड क्या ग्लूकोज है, क्या माल्टोज है, क्या सुक्रोज है, क्या ग्लाइकोजन है? पॉलीसैकेराइड, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड या डाइगो ओलिगोसैकेराइड भी बोलते हैं, और पॉलीसैकेराइड, बताइए। पता है एक सौ बारह का तो क्या है? ग्लूकोज तुम्हारा सीधे क्या है? मोनोसेकेराइड है, इसमें तो किसी को डाउट नहीं होगा। माल्टोज क्या है? डाइसेकेराइड है। सुक्रोज क्या है?
डाइसेक्राइड है। सुक्रोज को ही तो हम केन शुगर बोलते हैं, चीनी जैसे हैं। तो ग्लाइकोजन हमारा आंसर हो जाएगा, ग्लाइकोजन इसका आंसर नंबर फोर, ये हमारा क्या है, पॉलीसेक्राइड है। माल्टोज में साथियों कंफ्यूजन तो नहीं रहा कि देखिए माल्टोज डाइसेक्राइड कैसे है, क्योंकि माल्टोज को जब तोड़ते हैं तो ग्लूकोज के दो मॉलिक्यूल में टूटता है ये, ठीक है, इसलिए माल्टोज भी डाइसेक्राइड है। आप कंफ्यूज नहीं होंगे, कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है लेकिन वो। पेप्सिन कैसे माध्यम में सक्रिय रहता है? पेप्सिन अत्यधिक अम्लीय माध्यम में, क्षारीय माध्यम में, अम्लीय माध्यम में, और क्या दिया है, न्यूट्रल माध्यम में। बताइए तो पेप्सिन, पेप्सिन कहाँ से सिक्रेट होता है? गैस्ट्रिक ग्लैंड से। गैस्ट्रिक ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? आमाशय में। आमाशय का माध्यम कैसा होता है? आमाशय का माध्यम कैसा होता है? अत्यधिक अम्लीय होता है, ठीक है। को रिलेट करके पढ़ेंगे साथियों, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगा अत्यधिक अम्लीय में। तो साथियों आज का ये लास्ट क्वेश्चन रहा 113, ठीक है साथियों, हम लोगों ने 113 क्वेश्चंस कर लिए। अभी भी इसमें कम से कम मुझे लगा कि 50 क्वेश्चंस के आसपास बचा हुआ है, लास्ट लेक्चर होगा। तो आज के लिए साथियों बस इतना ही, ठीक है। चलिए साथियों, ओके, थैंक यू।